पहले 6-7 की तरह से पहले टॉफी बाटने की डिमांड पूरी गई और अब उसी एज के बच्चों के हिसाब से क्या लेकर मंगाया है बैग मंगाया है वो गिफ्ट आ गया है जो जनाब ने इनके लिए ओडर किया था भाई क्या बकवास चीज मंगाया है क्या बोरिंग चीज मंगाया है कि मतलब वेस्ट ऑफ मनी मतलब इतना बड़ा लड़का जो अब 10th में आ गया है यह सारी चीजे करेगा इन सारी चीजों को ले जाने के लि मस्कुराते हुआ और रिस्पोंस करता हुआ नजर आ रहा है बागी तो भाई सुपर बोरिंग है क्योंकि बारिश होरी तो इसलिए जरा हमने बाहर जाना कैंसल कर दिया और सोचा के चलो लोग घर में बनाया जाए चलिए लोगों को बोर किया जाए और पहले उनकी अम्मी ने दिखाया कि वह बच्चा जो है तां जहां यह सब करके खेल रहा है और फिर उसके पापा ने भी दिखाया यह बच्चा तां जहां करके खेल रहा है तो भाई क्यूट तो वह है अब तो वह बहुत क्यूट क्यूट हरकते कर रहा है रोज रोज नेने चीज़े सीख रहा साही लेकिन आप जो इनको यह खुशी मिल रही है यह वैसे कई महीने पहले मिल जाने चाहिए थे क्योंकि बच्छे जो ना कई महीने पहले सारे मालस्टोन पूरे कर लेते हैं बहुत-बहुत सारे चीज़ें सिखते इस रेज में आके तो बच्छे मम्मा या पापा या अम्म बेबी का क्या लंच बनाए क्या बनाए कि बहुत ही अच्छा सा मैकरोनी बनाए अब भाई बच्छे को मैकरोनी खिलाई जाएगी अब पतानी सूजी की है या मैदा की है कही ऐसे तो नहीं कि मैदा की जो है बच्छे को खिलाई जारी हो क्योंकि मैडम को शूट नहीं करती तो उसी की gravy जो है वो टेस्ट करा रही है तो जना आपको बहुत पसंद आई भाई मज़े हागे जनापके तो मैडम इसमें से जनापको भी देते तो उनको इतनी पसंद आई है तो और बच्चा जो है वेट कर रहा है अपने खाने का और खाने को देखके भाई साव जो खुश हुआ और फाइनली अब उसको नीचे खिलने के लिए भेज देते हैं थोड़ दे के लिए बाहर की हावा पानी लगेगी उसी में ही बच्चा जो है अच्छे तरीके से पना पाता है क्योंकि जब तक उसको बाहर की हावा नहीं लगेगी अच्छे कलर सूल चीजे नहीं देखेंगे चिडिया की चैचा हाट नहीं सुनेगा अलग-अलग तरीके की नौइस नहीं सुनेगा तो बच्चा जो है ना क्या सी समझेगा उसको फाइब बेचके के जहान में बोर करके रख दे देंगे तो अब जनाब क्योंकि जानी पार है कहीं पर भी तो जनाब नहीं सोच है कि आज मैं घर पे ही ट्रेड मिल चलाऊंगा और घर पे ही ट्रेड मिल चलाऊंगा और मैडम बड़े आराम से और बड़े ही सुकून से उनकी सारी बाते सुन रही है और कहते हैं देखो मस्त कितना मैंने काडियो कर सकते हैं जितना हम घर में कर सकते हैं उतना हम बाहर जिम्में नहीं कर सकते हैं क्योंकि हुआ एस ही चल रहे होते हैं और मस्त देखो कितने स्वेट हुआ है आओ आओ गले लगाते हो और वो कहते हैं ची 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 दूर रहो गले म तो देखो बहु इनको भी गंदिगी से नफ़त है जैसे बाकी लोगों को नफ़त है अपर नहीं है, तो ना फणी को है, न चालू को जो चार चार पांच पार दिन तक स्वेट वाले कपड़ों में घुमते रहते हैं, नहाते नहीं है, कपड़े नहीं चेंज करते हैं, अब क पूरे जोइंट फेमली में बच्चा पनपता है ना तो वह बहुत सारी नई चीज़ें छीक्ता है कुछ बुआ से सी गवा कुछ चाचू सी आपनी अमी अम्मी से सीखियह कुछ नानी से सीखिय perhaps नानी से कीव यह जाओं सौन आपकBeat बाइ इसका कुछ तो नाम तो होगा और ये भी बता दो अगर ये बैठा हुआ है तो यहां क्यों बैठा हुआ है आपका व्लोग एडिट करने के लिए बैठा हुआ है ना पापा यहां पर वॉक कर रहे हैं कोई पापा से पूछना नहीं कुछ इनको इन्वाल्मेंट नहीं पापा को भी कोई मतलब नहीं है बस अपना विचार है वो जो उनको फूट स्टैप पूरे करने हैं वो फूट स्टैप पूरे कर रहे हैं और अब फाइनली जब उसका नाम पुकारते हैं तो बच्चा पलट का देखता है और कट्टू अगले सिन में कहते हैं तुमने वाक न लुक चला गया है यह नहीं गया है जबकि आज यह वीडियो जाने वाला तो उस क्लिप इनको पार्ट को जो ट्रिम करवा दिया होता है क्योंकि मैडम का ओल्रीड़ी दो दिन पहले तंदूरी चाय का आ चुका है तो कहते हैं इन्होंने पता निए वो डाला है या नहीं ड न डाली अलागि एक क्लिप आप जो है देख चुके होंगे लेकिन आज ये मेरे साथ खेल रहा था तो मुझे बड़ा क्यूट लगता है और ताह ताह करके बच्चा जो है वो कपड़े से ढखकर अपने पापा के साथ खेल रहा था मैंने कहा ना जब बच्चा खेलता है और बच्चे एक मुस्कुराता है ना वो मुमेंट इनके व्लोग के सबसच्छे होते हैं बाकी तो दोनों मैडम और जनाब को सरफ बोर करने के अलावा आथा नहीं है कुछ नया नहीं सोच सकते हैं कुछ क्रिएटिव नहीं सोच सकते हैं कुछ कंटेंट नहीं निकाल सकते हैं अब तो पिजाब नान भी आ जाते हैं तो उनसे मिलकर कुछ कंटेंट निकाल लेते, कुछ मोजभस्ती कर लेते, कुछ छेड़ खानी कर लेते, कुछ तो करते, जो more entertaining लगता अरे बुहान पापा का है? पापा क्यों? अबबा कहलवाओ अ अब्बू कहलवाओ भाई, तुम्हम्मी हो तो वह definitely अब्बू कहलवाने पसंद करेंगे ना और बैसे भी हमारे सिलाम में तो पापा कहते भी नहीं हैं अब्बू और बाबा ही कहते हैं तो वह कहलवाओ अब इसलाम में आके खुद को मम्मा ना कहके, मम्मी ना कहलके, अम्मी कहलवारे हो, तो भाई उनको भी तो अब्बू कहलवाओ कितना अच्छा लगेगा ना, जब वो पहला शब्द बोलेगा अब्बू अगर वो अम्मी है, तो इनको अब्बू ही बोलना चाहिए, और अगर हां, तो प्लीस कॉमेंट में बताइए, अब बहुत सारे लोग कहेंगे, क्या ही फरक पड़ता है, कुछ भी कह सकते हैं, प्यार से बच्चा जो भी पुकारे, तो फिर कुछ भी कह सकता है, मम्मा वाके में अम्मी कहलवा रही हूं क्योंकि हमारे इसलाम में अम्मी कहते हैं तो हमारे इसलाम में अबबा या बाबा कहते हैं या अब्बू कहते हैं वो ही कहलवाओ ज्यादा रिल्टेबल लगेगा और देखो बच्चा दादू के साथ बैठके खा रहा कहते हैं दादू के सा जैसे बच्चे ने देखा कि उसकी अम्मी जो है खाना लेकर आ रही हैं और ऐसे उसने खुशी दिखाई और ऐसे एकसाइटमेंट दिखाई कि बागी बच्चों को पदा चल जा रहा है कि देखो बैए मेरा फूड आ रहा है इसका मतलब वो काफी देर से भूका था जैसे कि हमने कहा था कि अब उनके पापा ने सोरी टॉपी पहनी हुई थी तो इसका मतलब यह फ्राइडे की जुम पूछते हैं उनके नाम से उनको परिचे कराते हैं तो हम पूछते हैं सभी यही पूछते हैं सारी माई यही सिकाती हैं कि कोन है तो वो बच्चे जो अपने आपको बताते हैं अपने नाम से पहले तो रिस्पोंस करना सीख लेते हैं लेकिन फिर उसके बाद यह भी बताते करें और अच्छी चीजे इसी तरह से सीखें और भाई अपनी बुवा जैसा बिलकुल मिं मत बनी हो वैसे भी उसको बड़ी प्रॉब्लम थी जब यह कहा जाता था कि यह तो नहीं मेरे जैसे तो नहीं है तो भाई अपनी शकल से मिला लो वह माशालला कितना ज्यादा और तरिया हो पता नहीं भाई यह उसको क्या थी जब कमेंट करते तो नहीं मेरे जैसा नहीं तो भाई जैसा है Start तो बहावी के तुमारी कम सुनतर है कि आया तुम अपने आपको यह समझ जो कि मैं भावी से ज़्यादा सुनतर हूं अब भाई यह फिर नेक्स डे होगे ऐसी नेक्स डे करते हैं चार-पास दिन होगे चार-पास दिन से मैं क्लिपिंग शूर कर रहा हूं क्योंकि तुम्हें नहीं होएगी, मेरा चेहरा ख्राब तो नहीं हो जाएगा, हो जायगा, ठीक हो जायगा चलो तुम लगाओ, चलो मैंने कहाना तुम लगाओ, जब अस्ति कहा कि मैञदम ने वह फेस्पैक लगवा लिया है पिर आईस लिया ही है कटोरे में डाल दिया है तो फिर वही नौटंकी है सो मच नौटंकी है दोनों की और क्या डाला है हालत खराब और इस तरह का कैप्शन लगा के इसके श्कृर्ट लेके लोग से ऐसा लगाया कि जिससे लोगों को लगे ओमाई गोड़ अब इनको क्या हो कि और मैडम ने शेता पेहले भी पैनी थी जब आपणा खुद का का लगाया तो मैंडम क्या से टी-षर यह फिस पेक लिए और कफी लगाने के लिए और जर फेस का जो भी कुछ आपको treatment कर रहा है करना है रिजीम करनी है उसके लिए बनाई हुई कि special ओहो मैडम कुछ भी कर सकती है बाई हो सकता है यह treatment के लिए ही special dress बनाई हो मैडम ने क्योंकि उस दिन भी face pack लगाया था और आज भी face pack लग रहा है मैडम अपने experience समझा रही है आईस को ऐसे लगाओ सुबह सुबह लगाओ आईस से अच्छा हो जाती है इसकी नैसे हो जाती है पोर जब खुले होते हैं लेकिन यह फाइदा जब देगा जब आप यह coffee वाला लगा लोग और लोगों ने बर बर के comment बोलेते कि coffee नहीं लगानी चाहिए फेस पर उसके बाद खुदने तो लगाई लगाई लेकिन सीख दे के जब अजस्ति करके जनाब को भी लगवा रही है नहीं तुम भी लगाओ और यह जो फेस आईस में डुबोना होता है यह सुबह करना चाहिए जो मेरी बसकी नहीं तो मैडम जब आपकी बसकी नहीं है तो जब अजस्ति आपका ही करवा रही हो फिर जनाब को वो तो आपसे भी ज़्यादा डरफोक है और आखिरकार जनाब ने फिर भी एक बार दो बार तीन बार हिम्मत करके करी लिया फिर जब उनको थोड़ा लगा कि हाँ यह ठीक है तो साइट से भी कर लिया इध वाले फिरीज से मंगाली होती लेकिन वही गंदा पाने जिसमें जनाब ने मूर डूबोया था जनाब ने पता नहीं नोजी बोजी पता ने क्या क्या निकल गया होगा तो वही उनके पोर्स जो भी कुछ खुल गए है तो उनकी स्किन का पानी खुद ने यूज कर लिया अ आख में पाने जा रहा है औरे भाई क्यों इतनी नोटंकी करें नहीं हो रहा है तो नहीं हो रहा है जाने दो फैकोस को आपको जनाब को करा ना तर जनाब ने कर लिया जल क्यों रहा है वह जो आईस में बर्निंग सेंसेशन होती ना बिल्कुल वैसी हो रहा है अब सेंसेश दो लिया है ठंडा हो गया और फिर आ जाते हैं एंडिंग लेने के लिए और कहते हैं हाँ फेस तो बड़ा अच्छा हो गया है चमक आ गई है मैंने कहा ता ना मैंने कहा ता ना अच्छा हो जाएगा और मैं तो बस आपका यही देख रही हूं फेस ही देखे जा रही हूं तो फिर भी फेस नहीं चमकेगा तो फिर क्या फायदा इतने मेहंगे फोन लेने का इतनी घर में सारी इतनी सारी लाइटिंग कराने का तो जनाब यह फेशियल का और इसका नहीं है यह होगा हो सकता है कुछ परसेंट हो लेकिन यह आपके फिल्टर का कमाल है फरक पढ़ रहा क्योंकि बहुत कुछ था है लेकिन हमने फिर भी कुछ-कुछ इसको बना दिया है आपको पसंद हो और आपकी क्या ओपिनियन है वो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजेगा क्योंकि मुझे भी जानने की क्योसिटी रहती है कि कोई मैंने मिस तो नहीं कर दिया य मैंने कोई पॉइंटों नहीं छोड़ दिया या आपको ये व्लोग देखकर कैसा लगा तो प्लीज अपनी ओपिनियन मेरे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजेगा चली मिलती हूं नेक्स वीडियो में तिल देन बाई बाई आलहाफिस टेक केर